रूस के ग्रैड MLRS हमले से मची तबाही, बैटलफील्ड में क्यों जश्न मनाते दिखे रूसी जवान? विश्व युद्ध की आशंकाओं से जुड़ी खबरों के लिए देखिए वर्ल्ड वॉर टॉप 9।
यूक्रेन के विध्वंसक हमले का जवाब रूस ने भी ग्रैड अटैक से दिया। यूक्रेनी सैन्य ठिकानों पर रूस ने मल्टीपल रॉकेट लॉन्च सिस्टम से ताबड़तोड़ रॉकेट बरसाए। इस हमले के दौरान एक रूसी जवान जश्न मनाता दिखा। इस हमले में यूक्रेनी सैन्य ठिकानों को भी भारी नुकसान पहुंचा है।
डोनेस्क में रूस के खिलाफ यूक्रेनी सेना कई मोर्चों पर आर्टिलरी से विनाशक प्रहार कर रही है। यूक्रेनी सेना ने फ्रंट लाइन पर तैनात 2S7 Pion self propelled gun और 2S4 ट्यूलपैन को निशाना बनाया। यूक्रेन के हमले में रूसी हथियार नेस्तानाबूत हो गए। हमले में कई रूसी सैनिक भी घायल हो गए। डोनेस्क के बैटल ग्राउंड में आग उगलते गोलों ने रूसी सेना पर कहर बरपाया। यूक्रेन ने रूसी पोजीशन पर विध्वंसक प्रहार करते हुए सेल्फ प्रोपेल्ड होवित्जर को तबाह कर दिया। बारूदी बौछार में होवित्जर के टुकड़े टुकड़े हो गए। दुनिया पर मंडरा रहे विश्व युद्ध के खतरे के बीच रूस ने पश्चिमी देशों को बड़ी धमकी दी। बेलारूस में रूस के राजदूत बोरिस ग्रिजलोव ने कहा कि बेलारूस पर कोई हमला रूस पर माना जाएगा और इसके गंभीर नतीजे होंगे। बेलारूस पहले ही एटमी हमले की धमकी दे चुका है। रूस यूक्रेन जंग को लेकर सर्बिया के राष्ट्रपति अलेक्जेंडर वुचिच ने बड़ा बयान दिया। अलेक्जेंडर ने इसे NATO और रूस की जंग करार दिया। उन्होंने कहा कि इस वॉर से पूरे यूरोप में आर्थिक तबाही हुई है, इससे हर किसी को सिर्फ नुकसान ही हुआ है।
जंग में एटमी खतरे की आशंका के बीच रूस लगातार मिसाइलों का प्रोडक्शन बढ़ा रहा है। अमेरिकी थिंक टैंक की रिपोर्ट के मुताबिक जंग के बावजूद रूस के पास मिसाइलों की कमी नहीं है। अब तक रूस ने यूक्रेन पर 6000 से ज्यादा मिसाइल अटैक किए हैं।
विश्व युद्ध के खतरे के बीच अमेरिकी बॉम्बर B-2 ने अलास्का में चल रहे वॉर ड्रिल में हिस्सा लिया। वॉर ड्रिल के दौरान बॉम्बर B-2 spirit stealth ने आइसलैंड से अलास्का तक उड़ान भरी। इस दौरान ये आर्कटिक सर्कल से भी गुजरा। B-2 के अलावा 80 अमेरिकी फाइटर जेट ने शक्ति का प्रदर्शन किया।
उत्तर कोरिया के एटमी खतरे को देखते हुए दक्षिण कोरिया और America ने ज्वाइंट मिलिट्री ड्रिल शुरू कर दी है। 31 अगस्त तक चलने वाले इस मिलिट्री एक्सरसाइज में चुनौतियों का मुकाबला करने की तैयारियों को परखा जाएगा। 11 दिनों तक चलने वाले इस ड्रिल में कई अत्याधुनिक हथियारों का इस्तेमाल किया जाएगा।
हॉर्मुज़ की खाड़ी में ईरानी नौसेना ने अमेरिकी वॉरशिप के खिलाफ कार्रवाई का वीडियो जारी किया, जिसमें ईरान के ड्रोन और स्पीड बोट युद्धपोत को घेरते दिखाई दे रहे हैं। 4 दिन पहले अमेरिकी वॉरशिप को पीछे हटने के लिए ईरानी नेवी ने मजबूर कर दिया था।